नमस्कार दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले दो बात आपसे करनी है। पहली ये कि आज से हम हरियाणा पीसीएस के जो विगत वर्ष के प्रश्न हैं 2000 से ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह से लेकर के 2019 तक, उसके सॉल्यूशन के साथ हम अपलोड करने वाले हैं। और दूसरी बात ये कि 2011 से लेकर के 2019 तक तीन ही एग्ज़ाम हुए हैं हरियाणा पीसीएस के, तो तीन पेपर ही है जो कि हमें अपलोड करना है। तो चलिए प्रश्न शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, ये 2019 का वैसे है। पहला प्रश्न है, 2005 में शुरू किया गया भारत निर्माण कार्यक्रम का उद्देश्य था। तो इसका सही विकल्प है सी, ग्रामीण क्षेत्रों में बुनियादी ढांचा और कनेक्टिविटी विकसित करना। नेक्स्ट प्रश्न है, 1902 में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना किस वायसराय के अधीन की गई थी? तो इसका सही विकल्प है A, Lord Curzon. Lord Curzon के समय भारतीय विश्वविद्यालय आयोग 1902 की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, पृथ्वी अपनी धुरी पर क्या करती है? तो इस घूमती है, इसलिए विकल्प ए सही हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर चार, एक भूस्थिर उपग्रह समुद्र तल से कितने किलोमीटर ऊपर की दूरी पर स्थिर है? तो इस पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी यानी कि thirty five thousand seven hundred eighty six kilometre दूर स्थित है, इसलिए इसका सही विकल्प हो जाएगा सी। इसका व्याख्या भी थोड़ा देख लेते हैं। ऐसी कक्षा में एक उपग्रह समुद्र तल से लगभग पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर की ऊंचाई पर है। यह पृथ्वी की सतह के सापेक्ष समान स्थिति रखता है। तो कोई खास नहीं है, इसलिए मैं व्याख्या नहीं पढ़ रहा हूँ, बस डायरेक्ट क्वेश्चन और उसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के समुद्र तट की लंबाई है। तो भारत के समुद्र तट की लंबाई कितनी है? पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। तो सही विकल्प हो जाएगा सी। इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि हरियाणा पीसीएस में फैक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस ज़्यादा पूछ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नए बौने ग्रह का नाम क्या है जिसे 2005 में खोजा गया था? तो ए, उस नए बौने ग्रह का नाम एरिस है, इसलिए सही विकल्प हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर सात, भारत में निम्नलिखित स्मारकों में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल नहीं है? तो जो कौन कौन सा है वो देख लेते हैं। फतेहपुर सीकरी विश्व धरोहर स्थल है, अजंता एवं एलोरा का गुफा भी विश्व धरोहर स्थल है, खजुराहो का मंदिर भी विश्व धरोहर स्थल है, लेकिन दिल्ली में जंतर मंतर जो है ये विश्व धरोहर स्थल नहीं है, इसलिए विकल्प डी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रच्छन्न बेरोजगारी को कहा जाता है। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी किसे कहा जाता है? प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है, इसका सही आंसर है सी। तो ज़रूरत से ज़्यादा श्रम एक व्यवसाय में लगा हुआ है तो उसे प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है। जैसे अभी वर्तमान भारतीय कृषि में यही स्थिति है कि उसमें जितना श्रम चाहिए उससे ज़्यादा वहाँ लगा हुआ है। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या नाइन, मुगल बादशाह द्वारा जागीर दिए जाने पर एक व्यक्ति को क्या मिला? तो एक राजस्व असाइनमेंट मिलता था, तो इसका सही विकल्प हो जाएगा डी।
क्वेश्चन नंबर दस, अशोक को किस रॉक एडिट में नामित किया गया है और अपने सामान्य शीर्षक देवनाम प्रिया द्वारा नहीं? तो इसका सही विकल्प है मास्की। मास्की जो रॉक एडिट का मतलब होता है कि मतलब जो अभिलेख है, शिलालेख है, तो उसमें अशोक को क्या कहा गया है? देवनाम प्रिय तो द्वारा नहीं कहा, नहीं बोला गया है उसमें, लेकिन उसमें नामित किया गया है अशोक को, इसलिए विकल्प ए हो जाए हो जाएगा इसका सही। इसका थोड़ा व्याख्या देख लेते हैं। मास्की भारतीय राज्य कर्नाटक में एक पुरातात्विक स्थल है। यह साइट मौर्य सम्राट अशोक के सबसे महत्वपूर्ण संपादनों में से एक प्रस्तुत करती है। यह पहला रॉक एडिक्ट था जिसमें उनके नाम देवनामप्रिय पियादसी के बजाय सम्राट अशोक का नाम था, यानी अशोक नाम से मास्की में उल्लेख मिला है। ग्यारह, दुनिया का सबसे सूखा रेगिस्तान है। तो दुनिया का सबसे सूखा रेगिस्तान तो वैसे अटकामा का मरुस्थल है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अटकामा का मरुस्थल कहाँ है, आप बताइए कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर बारह, आरटीआई अधिनियम के तहत स्कूलों में उच्च प्राथमिक स्तर पर छात्र शिक्षक अनुपात का क्या होना चाहिए? तो thirty five is to one. तो आरटीआई अधिनियम के अनुसार पैंतीस बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, मिलान करना है कॉलम एक को कॉलम दो से। तो सबसे पहले है सत्रह जनवरी, तो सत्रह जनवरी सत्रह जनवरी आर्मी दिवस के रूप में जाना जाता है, और तीस जनवरी तीस जनवरी शहीद दिवस के रूप में जाना जाता है, और पंद्रह मार्च उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में, सात मार्च विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में। महत्वपूर्ण है और थोड़ा शुद्ध फैक्ट है तो एक बार फिर से दोहरा देता हूँ। सत्रह जनवरी आर्मी दिवस, तीस जनवरी शहीद दिवस, पंद्रह मार्च उपभोक्ता अधिकार दिवस और सात अप्रैल विश्व स्वास्थ्य दिवस। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चार बौद्ध परिषद के नामों का उल्लेख करें। तो उल्लेख करें, इसमें कोई पता नहीं मिसप्रिंट है, इसमें दरअसल मिलान करना है, तो इसमें सही मिलान क्या होगा? एक का बी है, यानी कि पहला बौद्ध परिषद कहाँ हुआ था? राजगीर में, राजगीर या गिरिव्रज इसे कहते हैं। दूसरा बौद्ध परिषद कहाँ हुआ था? वैशाली में। तीसरा बौद्ध परिषद कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र यानी वर्तमान पटना में। और चौथा बौद्ध परिषद कुंड कुंडलवन कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में। सही विकल्प हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या फिफ्टीन, काले सूती मिट्टी के रूप में भी जाना जाता है। तो रेगुर को काली सूती मिट्टी कहा जाता है, यानी कपास के लिए सबसे उपयुक्त है मिट्टी है काली मिट्टी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हरियाणा में पैदा होने वाली तीन प्रमुख खरीफ फसलें हैं। तो धान, गन्ना और कपास, ये तीनों फसलें हरियाणा में उपज होने वाली प्रमुख फसल हैं। सेवनटीन, वर्णक और प्रकाश परावर्तन करने वाली कोशिकाएं हैं। तो क्रोमेटोफोर को कहते हैं, मतलब क्रोमेटोफोर फोर ऐसी कोशिकाएं होती है जो वर्णक और प्रकाश परिवर्तन के लिए जिम्मेवार होती है, इसलिए विकल्प सी सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर एटीन, ब्लू क्रांति किस आर्थिक गतिविधि में महान वृद्धि को संदर्भित करता है? तो मत्स्य पालन, मत्स्य पालन का संबंध ब्लू क्रांति से है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मटटीला हाइडल परियोजना किस नदी पर है? तो मटटीला यानी ये मटटीला हाइड, ये हाइडल परियोजना किस नदी पर है? यूपी में बेतवा नदी पर है। बेटवा इसमें लिखा हुआ है इसलिए कन्फ्यूजन हो रहा था। अच्छा, ये ललितपुर जिला है उत्तर प्रदेश में, वही है ये। क्वेश्चन नंबर बीस, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया में किस प्रकार के सूक्ष्म जीव होते हैं? तो प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं, इसलिए विकल्प बी सही हो जाएगा। देखिए, इन प्रश्नों से ना एक आइडिया मिलेगा कि कौन से सब्जेक्ट से और उस सब्जेक्ट के कौन से पोर्शन से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है। इस हिसाब से तैयारी को एक दिशा मिलती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने से। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में देखते हैं, बादशाह अकबर के शासनकाल की महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ बरसों तक। दरअसल इसमें क्या है, अकबर का जो शासनकाल में कुछ कुछ गतिविधियां हुई है तो उसको कॉलम एक को कॉलम दो से मिलाना है। तो पंद्रह सौ चौंसठ में क्या हुआ था? पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया का प्रतीक, जजिया का प्रतीक जजिया कर समाप्त किया गया था। तो कॉल, ये कॉलम के हिसाब से पंद्रह सौ चौंसठ है। पंद्रह सौ पचहत्तर में अवदत खाना की स्थापना, अबादत खाना की, इबादत खाना की स्थापना, ये प्रिंटिंग मिस्टेक्स है। पंद्रह सौ उनासी में यानी फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में मजहर की घोषणा, और फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में फिर यहाँ लिखा हुआ है दहसाला प्रणाली। तो इसका सही विकल्प क्या है? सी है। वैसे इस क्वेश्चन में ना कुछ गलत है तो आप इसको अच्छे से एक बार अपने नोटबुक से मिलाइएगा, इसको अच्छे से थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, लेखकों को उनके द्वारा लिखे गए क्रॉनिकल्स में मिलाइए, क्रमानुसार, काल क्रमानुसार मिलाना है। तो अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की थी, अब्दुल बदायूनी ने मुंतखब उल तवारीख की रचना की थी, और बर्नी ने तारीख फिरोज शाही की रचना की थी, और अब्दुल लाहौरी ने बादशाह नामा की रचना की थी। इसलिए विकल्प सी सही हो जाता है। मैं पुनः दोहराता हूँ, महत्वपूर्ण है। अबुल फजल अकबरनामा, अब्दुल बदायूनी मुंतखब उल तवारीख, बर्नी तारीख फिरोज शाही और अब्दुल लाहौरी बादशाहनामा। इसलिए विकल्प सी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भारत का कौन सा राज्य मिर्च और हल्दी का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो आंध्र प्रदेश मिर्च और हल्दी का सबसे बड़ा उत्पादक है, बी ऑप्शन नंबर। ट्वेंटी फोर, किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल में चावल की खेती पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं? तो रंगपुर में मिले हैं, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Next question twenty five, Podu, beaver, Penda Bharat में, भारत के विभाग, विभिन्न भागों में स्थानीय नाम हैं जो किस प्रकार की खेती को दर्शाता है? तो स्थानांतरण खेती को। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं।
पोडू बीवर पेंदा भारत के विभिन्न भागों में स्थान स्थानीय नाम हैं जो किस प्रकार की खेती को दर्शाता है? तो स्थानांतरणीय कृषि को दर्शाता है। विकल्प बी सही आंसर है। ट्वेंटी सिक्स, वेक्टर एक भौतिक मात्रा है जिसमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, तो इसलिए सही विकल्प हो जाएगा डी। ट्वेंटी सेवन, हरियाणवी शहरी विकास प्राधिकरण ने, इसका सही विकल्प है ए, चार आंचलिक प्रशासक, छः संपदा अधिकारी और ग्यारह सहायक अधिकारी होते हैं शहरी विकास प्राधिकरण में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, वाणिज्यिक फसलों के लिए मूल्य समर्थन कार्यों को लागू करने के लिए केंद्रीय नोडल एजेंसी है, तो कौन है? नेफेड है, इसलिए सही विकल्प होगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, Chola राज्य में ग्राम सभाओं को निम्नलिखित में से कौन सा नाम दिया गया है? तो उर, सही विकल्प हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, उष्णकटिबंधीय पूर्वी प्रशांत महासागर के ऊपर हवाओं और सतह में अस्थायी सतह में अस्थायी अनियमित आवधिक भिन्नता द्वारा निर्मित महासागरीय धारा के रूप में जाना जाता है। तो सही आंसर है हम्बोल्ट करंट ए। इसको फिर से पढ़ते हैं, इसमें थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक्स है। उष्णकटिबंधीय पूर्वी प्रशांत महासागर के ऊपर हवाओं और सतह पर अस्थायी अनियमित आवधिक भिन्नता द्वारा निर्मित महासागरीय धारा के रूप में कौन सा जाना जाता है? तो हम्बोल्ट करंट, यानी कि हम्बोल्ट जलधारा। सही विकल्प ए हो जाएगा। थर्टी वन, कॉलम एक को कॉलम दो से मिलाना है। सांख्य दर्शन कपिल से संबंधित है, योग दर्शन पतंजलि से संबंधित है, यज्ञ ये गौतम से संबंधित है और मीमांसा जैमिनी से संबंधित है। विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में नहीं है? तो जो जो समवर्ती सूची में है उसको देख लेते हैं। आपराधिक प्रक्रिया समवर्ती सूची में है, पुरातात्विक स्थल समवर्ती समवर्ती सूची में है और बिजली भी समवर्ती सूची में है, जबकि सार्वजनिक व्यवस्था समवर्ती सूची का विषय नहीं है, यह राज्य का व्यवस्था, राज्य का विषय है, राज्य सूची का, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। थर्टी थ्री, कितने मिलियन वर्ग किलोमीटर पृथ्वी का सतह क्षेत्र है? तो अनुमान है कि 510 लाख वर्ग किलोमीटर पृथ्वी का सतह क्षेत्र है। देखिए फिर एकदम शुद्ध फैक्ट है। तो हरियाणा पीसीएस में फैक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कौन सी योजना को राव और मनमोहन योजना के नाम से भी जाना जाता है? तो आठवीं योज पंचवर्षीय योजना को राव और मनमोहन योजना के नाम से जाना जाता है। विकल्प ए सही हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, दो हज़ार अठारह में भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में अग्रणी काम के लिए प्रदान किया गया? तो वैसे ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो अब तो नया डेटा चाहिए, तो उस डेटा का कोई मतलब नहीं है। वैसे 2018 में लेजर भौतिकी के लिए दिया गया था, तो अब जिस वर्ष एग्जाम देना हो उस वर्ष नोबेल प्राइज़ पर थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। थर्टी सिक्स, विज्ञान का अध्ययन निम्नलिखित है। तो पौधे और पशु जीवाश्म जो विकल्प में दिया हुआ है, तो विज्ञान का अध्ययन में पौधे और पशु जीवाश्म के अध्ययन से जुड़ा हुआ ऑप्शन में टिक लगाना होगा, विकल्प नंबर ए।
Thirty seven, S C S T के लिए राष्ट्रीय आयोग कब एससी के लिए राष्ट्रीय आयोग और एसटी के लिए राष्ट्रीय आयोग में विभाजित किया गया? तो एस सी एस टी के पहले एक ही आयोग था, बाद में इसे विभाजित कर दिया गया, तो वही डेट पूछ रहा है। तो अट्ठाईस सितंबर 2003, 2003 में ऐसा किया, विभाजन किया गया दोनों को, एससी के लिए अलग और एसटी के लिए अलग आयोग बनाया गया। थर्टी एट, गुरु नानक पर भौगोलिक जानकारी किस प्रमुख स्रोत से उपलब्ध होती है? तो जन्म सखियाँ से उपलब्ध होती है, विकल्प नंबर बी सही इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, थर्टी नाइन, निम्नलिखित का मिलान करें। तो मिलान करना है। इस जिले में शेख चिल्ली का मकबरा है, तो कुरुक्षेत्र, हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में शेख चिल्ली का मकबरा है। यह शहर पंचवटी नामक मंदिर से जुड़ा हुआ है, तो पलवल शहर जो हरियाणा का है वहाँ पंचवटी से, पंचवटी नामक मंदिर से जुड़ा हुआ है। यह जिला जयंती देवी मंदिर के साथ जुड़ा हुआ है, तो हरियाणा का जींद जिला जयंती देवी मंदिर से जुड़ा हुआ है। यह जिला खोखरा कोट के प्राचीन शहर के साथ जुड़ा हुआ है, तो हरियाणा का रोहतक जिला खोखरा कोट के प्राचीन शहर से जुड़ा हुआ है। विकल्प ए इसका सही आंसर है। चालीस नंबर, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष जिनेवा में हुई थी? तो एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। तो देखिए इसमें एक क्वेश्चन और छिपा हुआ, कभी कभी ये भी पूछ लेता है कि डब्ल्यू टी एन विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा में है। वैसे इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। अब फोर्टी वन नंबर देखना है, कथकली किस राज्य में प्रचलित नृत्य रूप है? तो केरल राज्य का कथकली नृत्य है। विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी टू नंबर, डीयू के किस कॉलेज से में सर छोटू राम ने अपनी स्नातक की डिग्री के लिए अध्ययन किया था? तो सेंटा स्टीफेंस कॉलेज में किया था, विकल्प बी है। सर छोटू राम दरअसल हरियाणा के गठन और हरियाणा की राजनीति और हरियाणा के इतिहास में थोड़ा महत्व रखते हैं, इसलिए इनसे जुड़े हुए फैक्ट को जरूर पढ़ लेना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, जैन विद्वान कौन थे जिन्हें सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने परामर्श दिया और सम्मानित किया? तो जिन प्रभा सूरी को सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने परामर्श दिया था और सम्मानित भी किया था। विकल्प ए सही इसका आंसर है। चौवालीस, सूफी संतों को उनकी महत्वपूर्ण गतिविधियों के साथ देखना है, यानी कॉलम एक को दो के मिलान करना है। निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया का संबंध किससे है? रोशनिया आदेश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। अच्छा नहीं, निजामुद्दीन औलिया का संबंध है अमीर खुसरो के वरिष्ठ उपकेंद्र के रूप में है, मतलब वरिष्ठ उपकेंद्र के रूप में संबंधित है। फिर है बयाजिद अंसारी, बयाजिद अंसारी को, अंसारी कौन थे? रोशनिया आदेश के संस्थापक थे। शाह मोहम्मद गौस तानसेन आध्यात्मिक और संगीत के उपदेशक थे। तो और नूरुद्दीन नूरानी कश्मीर में ऋषि के आदेश को लागू करते थे। तो ये सही विकल्प इस तरह से है, विकल्प नंबर बी। एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, थोड़ा महत्वपूर्ण लग रहा है, सही सही जो है सिर्फ उसको बोल देता हूँ। निजामुद्दीन औलिया का संबंध अमीर खुसरो के वरिष्ठ उपकेंद्र से है। बयाजिद अंसारी का संबंध रोशनिया आदेश के संस्थापक से है। शाह मोहम्मद गौस का संबंध तानसेन आध्यात्मिक और संगीत के उपदेशक से है। और नूरुद्दीन नूरानी का संबंध कश्मीर में ऋषि के आदेश को लागू करते थे, इससे संबंधित है।
फोर्टी फाइव, कॉलम एक को दो से मिलाना है। तो एलपीजी में क्या होता है? एलपीजी में ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, सीएनजी में मीथेन होता है, प्राकृतिक गैस में मीथेन और इथेन होता है और पानी और गैस में सीओ और हाइड्रोजन होता है। तो इसका ध्यान रखना है। इसमें एक दो भी ऐसे जानेंगे जैसे कि एलपीजी है जो ब्यूटेन प्रोपेन होता है और सीएनजी में आ, मीथेन होता है, प्राकृतिक गैस में मीथेन इथेन होता है। तो ये इस तरह से एक कोई भी एक जाने से एलिमिनेट करके बनाया जा सकता है। फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियोधर्मी कण नहीं है? तो कौन कौन से रेडियोधर्मी कण है उसे देख लेते हैं। अल्फा, बीटा और गामा ये तीनों रेडियोधर्मी कण होता है, जबकि डेल्टा रेडियोधर्मी कण नहीं है, इसलिए आंसर इसका बी हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर, जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, विभिन्न पीसीएस एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस जलियांवाला बाग नरसंहार। अच्छा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में एक, एक प्रश्न याद आ रहा है, उसका आंसर दीजिए कि जलियांवाला बाग नरसंहार कांड जो हुआ था उसकी जांच के लिए जिस आयोग को बनाया गया था उसका नाम क्या था, कमेटी का नाम क्या था, ये आपको बताने हैं। फोर्टी एट, निम्नलिखित में से किसने दुनिया का पहला तीस किलोवाट वर्ग एथेना ड्रोन लेजर को नष्ट करने के लिए डिजाइन किया है? तो लॉकहीड मार्टिन ने किया है, विकल्प नंबर सी सही है। करंट अफेयर से क्वेश्चन है, तो करंट अफेयर मतलब इससे ये पता चलता है कि करंट अफेयर से क्वेश्चन आ रहे हैं हरियाणा पीसीएस में। कॉलम एक को दो से मिलाना है। जयपुर घराना का संबंध विनायक करो पटवर्धन से है, पटियाला घराना का संबंध किशोरी अमोन अमीनकर से है और बनारस घराना का संबंध राजन और साजन मिश्रा से है, मेहर घराना का संबंध अली अकबर खान से है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, कॉलम एक को दो से फिर से मिलाना है। तो केला देवी राजस्थान से नहीं, हाँ राजस्थान से संबंधित है, पंच मध्य प्रदेश से संबंधित है, उदयपुर बिहार से संबंधित यहाँ बता रहा है और कोटी गाँव गोवा से संबंधित बता रहा है। तो यहाँ पर मुझे लग रहा है उदयपुर ये कुछ गलत है इसमें, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन है ये, लेकिन व्याख्या में भी कुछ ऐसा खास नहीं दिया हुआ था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। तो चलिए देखते हैं। फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन, फाल्कन राजधानी नागालैंड को कहा जाता है, ऑर्चिड स्थिति अरुणाचल प्रदेश को कहा जाता है, यानी वहाँ ऑर्चिड ऑर्चिड होता है इसलिए। गेटवे से पूर्व मणिपुर को कहा जाता है और पहाड़ी लोगों की सूची मिजोरम को कहा जाता है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर है। फिफ्टी टू, निम्नलिखित भारतीय शहर को जुलाई 2017 में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत शहर के रूप में घोषित किया गया था, तो अहमदाबाद को किया गया था, तो उस समय का करंट अफेयर है। फिफ्टी थ्री, निम्नलिखित का मिलान करें। शिक्षा फोनेटिक्स और नाद विद्या और उच्चारण से संबंध है, कल्प अनुष्ठान निर्देश से संबंधित, व्याकरण ग्रामर और भाषाई विश्लेषण संबंधित है और निकृता ये एटोमोलॉजी यानी शब्द के अर्थ से संबंधित है, इसलिए विकल्प इसका सी हो जाएगा सही।
54, पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना एम जी रनाडे और जी वी जोशी ने की थी। तो कब की थी? 2 अप्रैल 1870 को। देख रहे हैं डेट डेट तक पूछ ले रहा है, इसलिए 2 अप्रैल 1870 फैक्ट पे बहुत ध्यान देना होगा, फोकस करना होगा। 55, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के निम्नलिखित बिंदुओं, निम्नलिखित पहलुओं में से कौन सही नहीं है? तो जो सही है पहले उसे देख लेते हैं। इसमें विविध सामाजिक भागीदारी थी, हाँ थी। यह सांप्रदायिक एकता का महान प्रतीक था, सही है। यह केवल उत्तरी भारत तक ही सीमित था, यह भी सही है। और जो बी नंबर जो गलत है, जो आंसर जाएगा वो क्या है? यह हर जगह शिक्षित अभिजात वर्ग द्वारा उत्साहपूर्वक समर्थित था। जी नहीं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सभी जगह शिक्षित अभिजात वर्ग ने समर्थन नहीं दिया था, बहुत सारे लोग तो अंग्रेजों के साथ थे। क्वेश्चन नंबर 56, कॉलम एक और दो को मिलाना है। लुइस पाश्चर एंटीबायोटिक्स के खोज से संबंधित है। अलेक्जेंडर नहीं नहीं लुई लुइस पाश्चर एंजाइम लाइसोसोम्स के खोज से संबंधित है और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एंटीबायोटिक्स के खोज से संबंधित है। जबकि रदरफोर्ड का संबंध परमाणु की खोज और प्रोटॉन की खोज से संबंध है और रेंटजन का संबंध डिस्कवरी एक्सरे की उड़ान से संबंधित है। चलिए एक बार फिर से पढ़ देता हूँ। लुइस पाश्चर एंजाइम लाइसोसोम्स की खोज से संबंधित, अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पूरा नाम है, एंटीबायोटिक से संबंधित, रदरफोर्ड परमाणु की खोज और प्रोटॉन की खोज से संबंधित है, रेंटजन रेंटजन का संबंध डिस्कवरी एक्सरे की उड़ान से है, मतलब एक्सरे की उड़ान से संबंधित है इसका। 57, क्यों रेडियो कार्बन तीस हज़ार वर्ष से अधिक पुरानी सामग्री के लिए अच्छा नहीं है? क्योंकि सी फोर्टीन की राशि तीस हज़ार वर्षों में लगभग कम हो जाती है, इसलिए अच्छा नहीं है। विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। 58, हरियाणा में धातु की सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? तो हरियाणा में धातु की सड़कों की लंबाई है छब्बीस हज़ार एक सौ इकतीस किलोमीटर। तो ये हरियाणा स्पेसिफिक क्वेश्चन है, फैक्ट रिलेटेड एकदम। 59, उच्च आणविक भार यौगिक जो बड़ी संख्या में छोटे अणु के संयोजन से बनता है, कम आणविक भार के यौगिक को कहा जाता है, तो पॉलीमर कहा जाता है, इसलिए विकल्प ए सही आंसर हो गया। 60, कलकत्ता में फोर्ट विलियम में सुप्रीम कोर्ट किस अधिनियम द्वारा स्थापित किया गया था? तो सत्रह सौ तिहत्तर का अधिनियम के अनुसार सब कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61 की तरफ चलते हैं। हरियाणा में कितने जिले, उप विभाग और तहसील हैं? तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन और समान क्वेश्चन है हरियाणा स्पेसिफिक के लिए। हरियाणा में कुल 22 जिला है, तिहत्तर उप विभाग है और तहसील की संख्या 93 है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है मेरे पास कि हरियाणा का बाईसवां जिला कौन सा है? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। 62 कॉलम एक और कॉलम दो। 1905 बंगाल की स्थापना, उन्नीस सौ पाँच से संबंधित है यहाँ पर। उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण सत्याग्रह, उन्नीस सौ चौबीस में पूर्ण स्वराज और उन्नीस सौ तीस में परिवादी अवज्ञा आंदोलन। तो ये सही मिलान इसका हो जाएगा सी। इतिहास से क्वेश्चन था। एमेटोफोबिया का डर है, है। तो एमेटो एमेटोफोबिया का डर जब होता है तो उल्टी होती है, इसलिए विकल्प ए सही हो जाएगा आंसर। अट्ठाईस फरवरी 2018 को डीआरडीओ द्वारा एंटी टैंक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, तो नाग मिसाइल का परीक्षण किया गया था। ये करंट अफेयर से संबंधित है। अब है पैंसठ नंबर क्वेश्चन, युकाटान स्ट्रेट किन दो देशों से में, में मिलती है? तो मैक्सिको और क्यूबा में मिलती है युकाटान स्ट्रेट। इसको मैपिंग में थोड़ा देखना होगा, यानी मैप से भी क्वेश्चन पूछता है हरियाणा पीसीएस में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, कॉलम एक दो को मिलाना है। तो राजेंद्र का संबंध चोल से है, चोल साम्राज्य। महेंद्र वर्मन का संबंध पल्लव वंश से है, अमोघ वर्ष का संबंध राष्ट्रकूट वंश से है और विष्णुवर्धन का संबंध होइसल से है। सिक्सटी सेवन मिलान करना है। एक चीज़ गौर करने वाली बात है, मिलान करने कॉलम एक दो का मिलान करने वाले क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें। ऑक्टस रीस, ऑक्टस रीस दोषीकृत अधिनियम को कहते हैं। कृतिकारी को अवगत कराया जाए और अच्छा अच्छा ये वही है, वो थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक से लग रहा है। ये पता है क्या, हैवियस कॉर्पस, मैंडमस, ये सब जो है ना वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर जो मतलब संविधान से क्वेश्चन है, पॉलिटी से क्वेश्चन है ये। तो इसको एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, गीत, इसलिए मैं इसको नहीं पढ़ रहा हूँ ना क्योंकि इसमें गलत है, मैं गलत बोलूँगा दिमाग में गलत रहेगा, इसलिए आप इस जो है मैंडमस हैवियस कॉर्पस जो है इसको एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, चार पाँच है। सिक्सटी एट, गीता गोपीनाथ किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन में नियुक्त होने वाली पहली महिला मुख्य अर्थशास्त्री थी? तो आईएमएफ में। करंट अफेयर्स संबंधित क्वेश्चन है ये भी। कॉलम एक कॉलम दो, जैव रसायन विज्ञान रासायनिक प्रक्रियाओं से संबंधित है। सामग्री रसायन विज्ञान ये समेकित राज्य रसायन विज्ञान और बहुलक रसायन विज्ञान संबंधित है। रासायनिक रसायन रासायनिक प्रक्रियाओं के सैद्धांतिक सिद्धांत संबंधित है। और सामान्य रसायन विज्ञान रसायनों और यौगिकों के निर्माण और जीवों जीवों में यौगिकों के निर्माण से संबंधित है। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। अच्छा, इस बात का तो जानकारी होगा ही आपको कि हरियाणा पीसीएस में कुल सौ ही क्वेश्चन आते हैं। तो अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखते हैं। गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर का संबंध है उमेनतम विद्युत प्रवाह से है, मतलब कि विद्युत प्रवाह से संबंधित है गैल्वेनोमीटर का। आर्द्रता मापी से क्या क्या संबंधित है? आर्द्रता स्तर पता चलता है। मैनोमीटर से संबंध गैसों का दबाव पता चलता है और गैस मीटर से संबंध आग का आंतरिक दबाव पता चलता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो गया, थोड़ा इधर चला गया, देख लेते हैं एक बार।
हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा बी। सेवेंटी वन नंबर, जब यूरेनियम के नाभिक को न्यूट्रॉन के साथ बमबारी की जाती है तो यह लगभग दो बड़े द्रव्यमान में टूट जाता है, इस प्रक्रिया को कहा जाता है, तो इसे विखंडन कहा जाता है। तो इसका सही विकल्प हो गया सी। अच्छा, सूर्य से जो ऊर्जा निकलती है तो वहाँ क्या होता है, परमाणु विखंडन या संलयन होता है? मन में इसका जवाब दीजिए आप। सेवेंटी टू क्वेश्चन, ये कॉलम एक को दो से मिलाना है। नाइनटीन नाइन्टी थ्री में लकड़वाला समिति आई थी, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में वाई की अलग समिति आई थी, दो हज़ार पाँच में सुरेश तेंदुलकर समिति आई थी और दो हज़ार बारह में सी रंगराजन समिति आई थी। ये दरअसल गरीबी रेखा को निर्धारण करने वाली सारी समितियां हैं, तो इसको थोड़ा देख लेना होगा अच्छे से। सेवेंटी थ्री, राष्ट्रीय पोषण संस्थान किस भारतीय शहर में स्थित है? तो हैदराबाद में स्थित है, विकल्प डी सही आंसर होगा। सेवेंटी फोर, न्यूटन का पहला कानून कानून ओ गीत ओ गीति, अच्छा गति का नियम के रूप में भी जाना जाता है, तो इसे क्या कहते हैं? गति के नियम को ये जड़ता का नियम भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ए सही है। सेवेंटी फाइव, राज्य सूची में शामिल किसी किस विषय पर केंद्रीय विधायिका तभी बनाते जब राज्यसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर देती है। मतलब इसको ऐसे समझिए कि राज्य सूची का जो जो विषय है उस पर अगर केंद्रीय विधायक यानी संसद कानून बनाना चाहती है तो तभी बनाएगी जब राज्यसभा इस पर एक आशय का प्रस्ताव पारित कर दे, तभी बना सकती है। वरना राज्य सूची के विषय पर सामान्यतः राज्य की कार्यपालिका और विधायिका कानून बना विधायिका कानून बनाती है। सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से कौन सी पीठ सबसे बड़ी पीठ बड़ी पीठ नहीं है? तो सबसे बड़ी पीठ कौन नहीं है? तो गुवाहाटी पीठ सबसे बड़ी पीठ नहीं है, विकल्प के विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब बड़ी पीठ कौन कौन सी है? Bombay high court, MP high court, Kolkata उच्च न्यायालय। जीव विज्ञानी जिन्होंने सोलह सौ पैंसठ में कोशिकाओं के वैज्ञानिक कार्य की खोज की थी, तो कोशिकाओं के वैज्ञानिक कार्य की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने, विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। सेवेंटी एट नंबर, भारत का प्रतीक अनुचित उपयोग का निषेध अधिनियम वर्ष में लागू हुआ, तो प्रतीक अधिनियम कब लागू हुआ था? दो हज़ार पाँच में, सही विकल्प सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, विज्ञान का सबसे अच्छा विक्रेता, समय का एक संक्षिप्त इतिहास जिसने इसे गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया था, तो वो कौन है? स्टीफन हॉकिंस, विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री जन धन योजना दो हज़ार चौदह में शुरू की गई थी, तो ये करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है, देश में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए। तो जनधन योजना का उद्देश्य वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए था, दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था। इक्यासी, यदि आरबीआई ने वैधानिक तरलता अनुपात में 50 आधार अंकों की कमी की है तो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक अपने ऋण दरों में कटौती करेंगे, तो इसका सही विकल्प हो जाएगा सी।
82 नंबर, निम्नलिखित शहरों में से कौन मिड डे का सूरज है जो साल में केवल एक बार ओवरहेड होता है? तो इसमें इस विकल्प के हिसाब से कोई भी नहीं है, तो इसलिए कोई नहीं है तो इसका हो जाएगा ख़त्म। इसे व्याख्या क्या है इसका थोड़ा पढ़ लेते हैं, थोड़ा आइडिया मिलेगा। क्वेश्चन पूछ क्या रहा था। भारत में शहरों में वर्ष में केवल एक बार मिड डे सूर्य ठीक से अपरिव्यय होता है, जो कि कर्क रेखा पर स्थित होता है, अर्थात 23 डिग्री 26 मिनट 16 सेकेंड नॉर्थ में स्थित होता है। तो इन इस अक्षांशों पर कोई भी शहर दिए गए विकल्पों में से नहीं है, इसलिए गलत हो गया आंसर। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 83, हरियाणा के कितने प्रतिशत भाग को आधिकारिक तौर पर वन आवरण के तहत मान्यता प्राप्त है? तो 3.59 प्रतिशत को आधिकारिक तौर पर वन आवरण के तहत मान्यता प्राप्त है। 84 बी नंबर ऑप्शन उसका सही हो गया। 84 में जानकी अम्मल किस विषय में मिशिगन विश्वविद्यालय से पीएचडी और मानव डीएससी पाने वाले पहली भारतीय महिला थी? तो वनस्पति विज्ञान में, जानकी अम्मल वनस्पति विज्ञान में। 85 ऐतिहासिक ग्रांड ट्रंक रोड हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले से होकर नहीं गुजरती है? तो जिससे होकर गुजरती है देख लेते हैं, कुरुक्षेत्र से होकर गुजरती है, अम्बाला से होकर गुजरती है, पानीपत से होकर गुजरती है और रोहतक से होकर नहीं गुजरती है। आपके लिए मेरे पास एक प्रश्न है कि ऐतिहासिक ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था, उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। क्वेश्चन नंबर 86, संविधान के अनुसार एक नई अखिल भारतीय सेवा की शुरुआत किस पहल के साथ की जा सकती है? तो अगर अभी वैसे वर्तमान में तीन अखिल भारतीय सेवाएं हैं, भारतीय पुलिस सेवा, भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय वन सेवा। लेकिन अगर भविष्य में और कोई नई अखिल भारतीय सेवा अगर शुरू करनी हो तो राज्यसभा आर्टिकल 312 के तहत इस प्रस्ताव का आशय पास करती है, तब जाकर कर सकते हैं। इसलिए सही विकल्प बी हो जाएगा राज्यसभा। इसमें ऐसे आंसर गलत दिया हुआ है विकल्प के हिसाब से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 87, तापमान में परिवर्तन के बिना एक पदार्थ से दूसरे राज्य में परिवर्तन के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को कहा जाता है? तो अव्यक्त ऊष्मा कहा जाता है। विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 88, शास्त्रीय तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम, इसमें टाइपिंग मिस्टेक मिस्टेक है, इसका सही नाम है शिल्पाधिकारम की रचना करने का श्रेय किसको, किस लेखक को है? तो इलांगो आदिगल जो थे उन्होंने ही शिल्पाधिकारम की रचना की थी। एक महाकाव्य है, तमिल महाकाव्य है। विकल्प बी सही आंसर हो जाएगा। 89, हरियाणा में सिंधु घाटी स्थल कहाँ स्थित है? तो राखीगढ़ी को सिंधु घाटी स्थल कहते हैं जो हरियाणा में है, इसलिए विकल्प सी सही इसका आंसर हो गया। 90, निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल नहीं है? तो सरसों खरीफ फसल नहीं है क्योंकि सरसों रबी फसल है। बाकी खरीफ फसल कौन कौन से हैं? धान, ज्वार, सोयाबीन, ये तीनों खरीफ फसल है।
नाइन्टी वन, गंभीर शराब पीने से होने वाले होने वाली त्रासदियों में सक्रिय एजेंट ऐसी त्रासदियों का कारण बनता है। तो कौन सा वो सक्रिय एजेंट है ये पूछ रहा है। तो मिथाइल अल्कोहल, मिथाइल अल्कोहल सक्रिय एजेंट, ये ऐसा सक्रिय एजेंट होता है जो गंभीर त्रासदी पैदा करता है। अब क्वेश्चन नंबर 92 फिर से मिलान करना है, तो कॉलम एक को दो से मिलाना है। कुटकी एवं किलनी का संबंध किससे है? घुन का अध्ययन से है। कुटकी या किलनी का संबंध घुन के अध्ययन से है। कृषि विज्ञान का संबंध वेल और डॉल्फिन के शरीर का अध्ययन, अरे ना ना ये गलत है, कुछ कुछ गड़बड़ है। एक का सी दे रहा है इसमें। कृषि विज्ञान का संबंध तो कृषि विज्ञान से होगा भाई। भूभौतिकी का संबंध हो जाएगा मत्स्य विज्ञान का संबंध मछलियों के विज्ञान से, और भूभौतिकी का संबंध इसमें नहीं है। क्वेश्चन ही कुछ गलत है लग रहा है। वैसे इसका सी से आंसर दिया हुआ है, एक का सी कुटकी एवं किलनी का संबंध घुन का अध्ययन से, दो का डी कृषि विज्ञान का संबंध वेल और डॉल्फिन के शरीर का अध्ययन, ना ये गलत हो सकता है। और फिर है शायद इसमें क्वेश्चन में ये पूछना चाहिए, नहीं नहीं क्वेश्चन तो क्वेश्चन गलत है लगता है, फॉर्म ही है, इसको छोड़ देते हैं। नाइन्टी थ्री करंट अफेयर संबंधित है, कॉलम एक कॉलम दो को मिलाना है। बान की मून, तो बान की मून दक्षिण कोरिया से संबंधित है। कोफी अन्नान घाना से संबंधित थे। ट्रिवी ली नॉर्वे से संबंधित थे। एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल से संबंधित थे। एंटोनियो गुटेरस अभी वर्तमान में यूएनओ के महासचिव भी हैं। तो ये सारे कभी ना कभी यूएनओ के महासचिव रहे हैं। तो अभी वर्तमान में जो हैं, अगर पूछ लिया जाए कि वर्तमान में ये यूएनओ के महासचिव कौन है, तो एंटोनियो गुटेरस। कहाँ से हैं ये? पुर्तगाल से। नाइन्टी फोर, तीस जून दो हज़ार सत्रह को भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया गया था। तो किसे नियुक्त किया गया था? ये करंट अफेयर से संबंधित है, तो अभी इसका कोई महत्व नहीं है। अब अभी जानना है कि अभी कौन नए नियुक्त हुए हैं, तो करंट अफेयर्स इसको पता कर लेना है। नाइन्टी फाइव कॉलम को मिलाना है, अनुच्छेद दिया हुआ है, दूसरे साइड उसका प्रावधान दिया हुआ है। तो अनुच्छेद एक सौ तिरपन जो है उसका संबंध गवर्नर के कार्यालय से है। एक सौ चौवन जो है अनुच्छेद नंबर, उसका संबंध राज्यपाल के कार्यकारी को निर्दिष्ट करने से है। और एक सौ पचपन के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति करने से है। यानी अनुच्छेद एक सौ पचपन में ये प्रावधान है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। अनुच्छेद एक सौ छप्पन गवर्नर की शर्तों को निर्दिष्ट करता है। विकल्प बी इसका सही आंसर जाएगा। नाइन्टी सिक्स, दादा भाई नौरोजी ने किस पुस्तक में अपने धन के सिद्धांत को प्रस्तुत किया था? तो गरीब भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन इस पुस्तक में क्या थे। वैसे un British rule in India, poverty and un British rule in India पुस्तक का नाम था इंग्लिश में, तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा। हिस्ट्री से क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन, मार्च उन्नीस सौ तीस में गांधी जी के प्रसिद्ध दांडी मार्च ने किस आंदोलन की शुरुआत की? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। विकल्प डी इसका सही आंसर है।
इसका एग्जैक्ट डेट है 12 मार्च उन्नीस सौ तीस, इसलिए बोल दिया क्योंकि कोई ठिकाना नहीं है, एक पूरा एकदम डेट बाय डेट पूछ लेता है हरियाणा पीसीएस में, इसलिए डेट अच्छे से याद रखना है। 12 मार्च 1930 को शुरू हुआ था और 6 अप्रैल 1930 को समाप्त हो गया था। 98 क्वेश्चन नंबर, कॉलम एक को दो से मिलाना है, हरियाणा स्पेसिफिक क्वेश्चन है। करनाल पानीपत और कैथल संबंधित है, हिसार जींद और सिरसा संबंधित है, अंबाला कुरुक्षेत्र और यमुनानगर संबंधित है, रोहतक झज्जर और भिवानी संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 99 फिर कॉलम है, कॉलम वाले क्वेश्चन ढेर सारे थे। नरेगा कब कब शुरू हुआ था? 2005 में। प्रधानमंत्री जनधन योजना 2014 में। अच्छा, अभी क्वेश्चन डिस्कस किया था, आप बताइए तो प्रधानमंत्री जनधन योजना का उद्देश्य क्या था? आप कमेंट बॉक्स में बताइए क्योंकि मैं ऊपर बता चुका हूँ। रोजगार आश्वासन योजना उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुई थी। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 में शुरू हुई थी। सही विकल्प हो जाएगा बी। और अब last question, hundred number question. Last question पढ़ने से पहले मुझे याद नहीं रहता, मैं बोल देता हूँ फिर से कि एक बार प्रेम पूर्वक बढ़िया से लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि सब्सक्राइबर बेस मेरा थोड़ा बढ़े और जो मेरे मोटिवेशन का कारण होता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। रजिया सुल्तान को किसने हराया और उसकी हत्या की थी? तो इसमें दरअसल जो जिस हिसाब से क्वेश्चन है उस हिसाब से ऑप्शन ही नहीं है, लेकिन मैं इसको थोड़ा सही करता हूँ। रजिया सुल्तान कैथल में इनकी हत्या कर दी गई थी बारह अक्टूबर बारह सौ चालीस, पंद्रह अक्टूबर बारह सौ चालीस को। और रजिया सुल्तान के बारे में एक फैक्ट ये भी है कि ये सल्तनत कालीन भारत में एकमात्र मुस्लिम महिला शासिका थी। तो कहाँ इनकी हत्या की गई थी? कैथल में। कब की गई थी? पंद्रह अक्टूबर बारह सौ चालीस को। और ये एकमात्र मुस्लिम महिला सुल्तान सल्तनत काल में शासिका थी। तो धन्यवाद, अब समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जो और भी हैं प्रीवियस ईयर्स के, दो साल के और बच गए हैं क्योंकि 2011 से लेकर के 2019 तक तीन एग्जाम हुए हैं। एक का वीडियो अपलोड अभी हो जाएगा और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे आपसे।